हेलो, नमस्ते और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल पे और मैं हूं सौरभ। FTR-3.0 की जो सीरीज चल रही थी उसमें गणितीय योग्यता का दूसरा भाग जो है उस पर आधारित ये वीडियो है और इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले प्रतिशत के सवाल देखेंगे, लाभ और हानि के सवाल देखेंगे, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज और साझेदारी, इन पांच टॉपिक्स के ऊपर, इन पांच विषयों के ऊपर हम सारे क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो आइए आप अपनी नोटबुक और पेन उठाइए, मेरे साथ बने रहिए आखिरी तक। यहाँ पे हम सिर्फ सवाल ही नहीं करेंगे बल्कि उसके पीछे का कॉन्सेप्ट भी देखेंगे। तो सवाल की प्रैक्टिस तो होगी लेकिन आप इसमें कॉन्सेप्ट भी सीखते जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो प्रतिशत से रिलेटेड हैं पांचों टॉपिक्स, जो टॉपिक्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं, और एक बटे एक से लेकर एक बटे बीस तक के जो प्रतिशत मान है वो हम एक बार देख लेते हैं इन सभी अंशों के, यानी कि भिन्नों के, ठीक है। तो इन अंशों के अगर बात हम करते हैं तो सबसे पहली बात आता है एक बटा एक। एक बटा एक का मतलब होता है सौ प्रतिशत, एक बटा दो का मतलब होता है पचास प्रतिशत, एक बटा तीन का मतलब तैंतीस, एक बटा तीन, जिसको हम लिख सकते हैं तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, बात एक ही है। एक बटे चार का मतलब पच्चीस प्रतिशत होता है, एक बटे पांच का मतलब होता है बीस प्रतिशत। कैसे आ रहा है, इसमें बस सौ गुना करने से आ जाएगा। एक बटे छह का मतलब होता है सोलह दो बटे तीन प्रतिशत, जिसको कि हम इस तरह से भी लिख सकते हैं सिक्सटीन यानी सोलह दशमलव छह सात प्रतिशत लगभग के आसपास। ये छह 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 इस तरह से चलता रहता है, ये कभी रुकता नहीं है। वैसे हम एक बटे सात की बात करेंगे तो एक बटे सात होता है चौदह दो बटे सात प्रतिशत, यानी चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत भी आप इसको लिख सकते हैं। एक बटे आठ का मतलब होता, होता है बारह एक बटे दो, इसका मतलब होता है बारह दशमलव पांच प्रतिशत, ठीक है। एक बटे नौ का मतलब होता है ग्यारह एक बटे नौ, जिसको हम लिख सकते हैं ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत। एक बटे दस का मतलब होता है दस प्रतिशत। आगे आते हैं एक बटे ग्यारह का मतलब नौ एक बटे ग्यारह प्रतिशत होता है, सौ से भाग दोगे तो यही आएगा। लेकिन हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं नौ दशमलव शून्य नौ प्रतिशत, इस तरह से ये चलता रहेगा, रुकेगा नहीं। फिर आएगा एक बटे बारह का मतलब होता है एट दशमलव आठ दशमलव एक बटा तीन, जिसको हम लिख सकते हैं आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत भी, इस तरह से भी आप लिख सकते हो उसको। इसके बाद आएगा एक बटे तेरह जो कि होता है सात नौ बटे तेरह, इसका मतलब आप लिख सकते हैं सेवन पॉइंट सिक्स नाइन, लगभग जो होता है इसका मान होता है सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट। फिर आएगा एक बटे चौदह जो कि होता है सात दो बटे चौदह, जिसको हम काट कर सात एक बटे सात भी लिख सकते हैं, जो कि होता है सेवन पॉइंट वन फोर परसेंट, ठीक है, सेवन पॉइंट वन फोर परसेंट। एक बटे पंद्रह का मतलब होता है छह दो बटे तीन, जिसको हम लिख सकते हैं छह दशमलव छह छह प्रतिशत, ठीक है। ये इस तरह से चलता रहेगा, रुकने वाला नहीं है।
आगे बढ़ते हैं, एक बटे सोलह का मतलब होता है छह, एक बटे चार, मतलब कि इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं six point two five percentage. फिर आएगा आपका एक बटे सत्रह जो कि पांच पंद्रह बटे सत्रह है, और इसको हम लिख सकते हैं पांच दशमलव आठ आठ प्रतिशत लगभग। और एक बटे अठारह मतलब पांच, पांच बटे नौ होता है, जिसको पांच दशमलव पांच पांच प्रतिशत भी लिख सकते हैं। अगला यहाँ पे आएगा एक बटे उन्नीस जो कि होता है पांच, पांच बटे उन्नीस, जिसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं पांच दशमलव दो छह प्रतिशत, ठीक है। और आखिर में आएगा एक बटा बीस जो कि होता है पांच प्रतिशत, ठीक है। तो इनको मैं आशा करता हूं आपने नोटबुक पे लिखा होगा, क्योंकि ये जो वैल्यूज है फ्रैक्शनल वैल्यू, इसी पर आधारित हमारे जो कैलकुलेशन होते हैं परसेंटेज के, वो काफी आसान हो जाते हैं। तो इसलिए हमें ये याद रखना भी जरूरी है, लिख कर इसे याद करिए। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं, सारे क्वेश्चंस देखेंगे। तो पहला सवाल यहाँ पर आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। देखिए, यदि किसी संख्या का 20% का दो बटे पांच का पांच बटे बारह दो सौ बावन है तो संख्या क्या है? तो देखिए कोई संख्या है, संख्या को मान लेते हैं x। तो अगर ये संख्या x है, x का मतलब होता है गुणा करना 20%। अब 20% का मतलब क्या होता है? 20% का मतलब होता है बीस बटे सौ, और हमने अभी अभी देखा था इसका मतलब एक बटा पांच ही होता है। मतलब मैं यहाँ 20% लिखूं या एक बटे पांच लिखूं, बात एक ही आसान से हमने वहां पे क्या लिख दिया, एक बटे पांच लिख दिया। इसके बाद दो बटे पांच और पांच बटे बारह का में आ रहा है, तो दो बटे पांच गुणे पांच बटे बारह, ठीक है, बराबर किसके है, दो सौ बावन के बराबर है, 252 के बराबर है, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहां से पांच और पांच कट गया, ये दो कटेगा इससे 126 बार, और जो x है ये आ जाएगा पांच गुणे बारह होता है साठ, साठ गुणे एक सौ छब्बीस जो कि हो जाएगा छत्तीस, और यहाँ पर बहत्तर प्लस तीन सेवेंटी फाइव, पचहत्तर साठ हो गया इसका मान। तो जो उत्तर है इसका सी ऑप्शन, यानी कि तीसरा जो है ऑप्शन, ये सही उत्तर है। आशा करता हूं पहला सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा, आसान से सवाल के साथ हमने स्टार्ट किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो अगला सवाल यहाँ पे आ चुका है, आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। चाय की कीमत में अगर 20% की वृद्धि हो जाती है, हो रही है, तो एक आदमी अपने खपत को 20% तक कम कर देता है, चाय पर उसके खर्च कितना प्रतिशत कम हो गया, ठीक है। अगर देखिए, अगर किसी कीमत को हमने 20% बढ़ा दिया और हमने खपत को भी 20% कम कर दिया, तो हमारा जो इसने क्या हुआ था, खर्च जो हुआ था वो कितना प्रतिशत कम हुआ, ये हमें निकालना है। तो देखिए इसके लिए हमें कुछ छोटी-छोटी बातें पता होनी चाहिए। पहली बात यह है कि अगर हम x प्रतिशत और y प्रतिशत के लगातार 2% परिवर्तन अगर हम करते हैं, तो उसके बराबर एक जो प्रतिशत मान होता है वो कुल प्रतिशत परिवर्तन होता है x plus y plus x y by hundred. बात समझ में आई? ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको आप सूत्र को लिख कर रखिए। अगला जो हमें पता करना है वो ये होता है खर्च बराबर कीमत गुणे खपत। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आप एक महीने में दस लीटर का पेट्रोल आपको जरूरत पड़ता है, यहाँ वहाँ आपका जो दिन भर का जो ट्रांसपोर्टेशन है उसमें आपका दस लीटर का यातायात में आपका जाता है। तो मान लेते हैं कि दस लीटर आपका क्या हो गया, खपत हुआ कि नहीं हुआ, दस लीटर आप कंज्यूम कर रहे हो, यानी ये आपका खपत हो गई। और पेट्रोल की दाम मान लेते हैं कि अस्सी रुपया है, मान लेते हैं कि पेट्रोल का दाम है अस्सी रुपया, तो आप बताइए खर्च कितना हो गया पेट्रोल पे। जाहिर सी बात है अस्सी रुपया प्रति लीटर गुणे दस आप करोगे तो यहां से आपका खर्च निकल के आ गया आठ सौ रुपया। बात समझ में आई कि ये क्या लिखा हुआ है, खर्च बराबर कीमत गुणे खपत। तो कहीं पर भी आपकी कुछ कीमत दी हुई है और आपका कंजम्पशन यानी खपत दिया हुआ है, उन दोनों को गुणा करोगे तो आपका खर्च निकल के आ जाएगा। वैसे ही कुछ बात यहाँ पर है, चाय की कीमत को बीस प्रतिशत की वृद्धि की गई और उसने खपत को बीस प्रतिशत कम कर दिया, तो कितना प्रतिशत खर्च कम होगा। तो देखिए इसको मिटा देते हैं। तो अगर इस चाय की कीमत जो है इसमें हमने क्या किया था, बीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी थी। वृद्धि करने का मतलब इसको हमने बीस प्रतिशत से बढ़ा दिया, प्लस किया, और इसको हमने क्या किया, कम कर दिया बीस प्रतिशत से, ठीक है। तो अब इसमें क्या होगा, देखिए अब एक तरीके से देखिए इस वैल्यू में हम क्या कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं। गुणा करने का मतलब पहले बीस प्रतिशत बढ़ा रहे हैं और फिर से बीस प्रतिशत कम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा। तो ये जो चेंज है ये परसेंटेज नेट यानी कि कुल परिवर्तन जो इसका निकल के आएगा वो x plus y plus x y by hundred. तो देखिए जब यहाँ पर दोनों के दोनों सेम है, बीस माइनस बीस हो जाएगा। तो अगर बढ़ रहा है तो यहाँ पर एक्स वाई में हम बढ़ने पर प्लस डालते हैं, और अगर घट रहा है तो एक्स वाई की जगह पे हम माइनस डालते हैं। तो एक बढ़ रहा था उसके लिए प्लस डालेंगे, एक घट रहा था उसके लिए माइनस डाल देंगे। प्लस में यहाँ पर बीस गुणे माइनस बीस आएगा और बटे में सौ आ जाएगा। और देखिए बीस माइनस बीस तो जीरो, जीरो ही होता है, और ये जीरो जीरो कट गया। अब चार, दो गुणे दो होता है चार, माइनस का चार आ जाएगा। अब ये माइनस का चार मतलब क्या है, माइनस का मतलब घटना है और चार का मतलब कितना प्रतिशत घटना है, तो ये हो जाएगा चार प्रतिशत, ठीक है। खर्च की प्रतिशत कम कितनी हो जाती है ये पूछा जा रहा था, तो यहाँ पर चार प्रतिशत की कमी हो जाती है। और कमी कैसे पता चल रहा है, इस माइनस के साइन से पता चल रहा है कि ये ऋणात्मक संख्या इसलिए कमी होगी, ठीक है। अब देखिए मैं आपको एक और अप्रोच यहाँ पे बताता हूँ जो कि इससे थोड़ा सा अलग है। इस फॉर्मूले के बिना भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए फ्रैक्शनल वैल्यू से कैसे इसको हल करना है वो मैं अभी बताने वाला हूं। जैसे कि समझ लेते हैं कि ये बीस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत का मान होता है एक बटा पांच, ही हम देख चुके हैं। अब पहली बात तो इसने कह दी कि हमें कीमत जो है वो अगर पहले पांच थी तो अब बढ़ चुकी है, छह हो चुकी है। बात समझ में आई? पहले अगर पांच थी तो आपने इसको एक बटे पांच से बढ़ा दिया, एक बटे पांच मतलब पांच का एक बटे पांच क्या होता है, एक ही होता है, तो बढ़ाओगे तो पांच से बढ़कर एक हो, छह हो जाएगा। और दूसरी बात, आपने खपत को बीस प्रतिशत कम कर दी। कहने का मतलब अगर खपत पहले पांच थी तो पांच का एक बटे पांच तो एक ही होता है, और पांच का एक बटे पांच मतलब एक आपने उसमें कम कर दी, और कम करने का मतलब यहां पे चार थी तो अब यहां पर, यहां पे पांच थी तो यहां पर कितना हो गया, चार हो गए। तो ये जो है आपका बीस प्रतिशत बढ़ गया, पहले से पांच से अब बढ़ गया छह, और ये बीस प्रतिशत कम हो गया, पांच से घटकर एक हो गया। तो हमारे जो खर्च है, हमारा जो खर्च है खर्च की यदि हम बात करते हैं तो पहले ये 25 हुआ करता था और 25 से घट के अब कितना हो गया, 24 हो गया। तो अगर हमें ये निकालना है कि प्रतिशत कमी कितनी हुई, प्रतिशत कमी कितनी हुई, तो ये हमारा क्या है, प्रारंभिक मूल्य है, ये हमारा अंतिम मूल्य है। तो आप जानते हैं प्रतिशत कमी कैसे निकलता है, प्रारंभिक मूल्य, मूल्य में से आपको अंतिम मूल्य घटाना होता है, बटे में प्रारंभिक मूल्य आप लिखते हो और गुणे में 100 कर देते हैं। तो देखिए हमारी जो वैल्यू है प्रारंभिक से माइनस करोगे इसको, अ, 24 को, मतलब एक की कमी आ रही है, और बटे में यहाँ पर आप 25 कर दोगे और गुणे में 100 कर दोगे तो यहाँ पर बताइए कितना आ गया, 4% आ गया। तो देखिए आप चाहे ऐसे सॉल्व करिए, आप चाहे सक्सेसिव परसेंटेज यानी कि लगातार अगर 2 प्रतिशत से आप एक ही वैल्यू को बढ़ा रहे हो या घटा रहे हो तो यहाँ से इससे निकाल लीजिए, या आपको ये रेशियो अप्रोच समझ में आ रहा है तो उसको आप लगा लीजिए, दोनों के दोनों तरीके सही हैं। ठीक, चलिए दूसरा सवाल यहाँ पे आ चुका है। देखिए यहाँ पर छह बटे एक चार प्रतिशत की दर से अगर 9 महीने में सोलह हजार आठ सौ रुपए की राशि पर अर्जित साधारण ब्याज क्या होगा। तो देखिए सबसे पहली बात तो हमें मूलधन दे दिया, हमें दे दिया ब्याज की दर और हमें बोल दिया समय। तो एक चीज हमें पता होनी चाहिए कि साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे ब्याज की दर गुणे सौ, अ, गुणे, अ, समय बटे सौ। तो देखिए अगर हम यहाँ से ब्याज की दर कह रहे हैं छह एक बटे चार प्रतिशत, तो आप जानते हैं इसका मतलब होता है एक बटे सोलह। और अगर हम 9 माह कह रहे हैं, 9 माह का मतलब होता है नाइन बटे बारह साल। तो समय जो होता है वो हमको सालों में लिखना होता है। तो देखिए अगर हम यहाँ से सिंपल इंटरेस्ट माने कि साधारण ब्याज निकालने की बात कर रहे हैं तो मूलधन हमारा आ गया कितना, 16,800 रुपया। तो यहाँ पर 16,800 रुपया लिखेंगे। और जो ब्याज की दर है वो है छह एक बटे चार प्रतिशत। तो ये जो ब्याज की दर होती है ना, ये होती है आर बटे सौ, आर बटे सौ होती है। तो ये आर बटे सौ का मान जो है ये है एक बटे सोलह। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे एक बटे सोलह। तो वो सौ जो है वो कट के यहाँ से एक बटे सोलह देगा। और जो समय है वो है नौ बटे बारह, नौ बटे बारह। यहाँ से इसको तीन बटा चार भी लिख सकते हैं हम लोग। और ये सोलह से काटोगे तो देखिए आ जाएगा एक, एक बार जाएगा सोलह से, फिर शून्य पांच और जीरो। अब अगर हम इसको तीन से गुना करते हैं तो आ गया तीन हजार एक सौ पचास बटे चार, जो कि आ जाएगा सात, सात जैसी आ गया। तो यहाँ से एक ही ऑप्शन है सेवन एटी सेवन दशमलव पाँच, ठीक है। तो ये जो ए उत्तर है ये सही ऑप्शन है इसका। आगे बढ़ते हैं, आशा करता हूं कि आपको जरूर समझ में आया होगा। तो देखिए ये फिर से एक आसान सा सवाल था, धीरे धीरे करके क्वेश्चन के लेवल बढ़ाएंगे और जैसे आपके एग्जाम में आता है उस तरह के सवाल भी देखेंगे। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था आपके साधारण ब्याज से रिलेटेड। अगला सवाल आपके सामने है, देखिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यदि कोई विक्रेता चौदह दशमलव चार रुपए में एक नारियल बेचता है तो उससे दस प्रतिशत का नुकसान होता है। यदि वह पच्चीस प्रतिशत लाभ अर्जित करना चाहे तो उसे कितनी कीमत, कितने कीमत पर नारियल बेचना चाहिए। देखिए बात समझिए, यहाँ पर हमें एक बात पता है कि क्रय मूल्य में जब लाभ जोड़ोगे तो विक्रय मूल्य आएगा और क्रय मूल्य में हानि को घटाओगे तो भी क्या आएगा, विक्रय मूल्य आएगा। तो क्रय मूल्य में या तो लाभ को जोड़िए विक्रय मूल्य के, या क्रय मूल्य में आप हानि को घटाइए विक्रय मूल्य के लिए। तो देखिए सबसे पहली बात तो यहाँ पर दस प्रतिशत का उसने कह दिया क्या, हानि जब होती है तब उसका विक्रय मूल्य इतना है। तो अगर हम मान लेते हैं कि क्रय मूल्य जो है, क्रय मूल्य अगर 100 है तो 10 प्रतिशत की हानि का मतलब 10 प्रतिशत कम करना, हानि हो रही है, तो यहाँ पर नब्बे रुपया आ गया हमारा जो विक्रय मूल्य है। तो यहाँ पर विक्रेता जो दिया हुआ है वो इतने रुपए में हमें बेच रहा था, यानी ये जो दिया हुआ है ये विक्रय मूल्य है। बेचने का मतलब क्या होता है, विक्रय मूल्य। तो ये क्या है आपका चौदह दशमलव चार रुपया हो गया जब आप इसे नब्बे पर, यहाँ पर हमारा आ रहा है दस प्रतिशत की हानि पर। अब ये बोल रहा है इसे पच्चीस प्रतिशत के लाभ पर बेचने पर कितने पर बेचना चाहिए। तो देखिए बात समझिए, सौ, सौ अगर हमारा क्रय मूल्य है, पच्चीस से इसे हम बढ़ा देते हैं पच्चीस प्रतिशत से, तो जानते हैं आप एक सौ पच्चीस आएगा। अब हमने देखा कि एक सौ पच्चीस आ गया हमारा विक्रय मूल्य, यानी सौ में पच्चीस प्रतिशत बढ़ाया तो एक सौ पच्चीस आ गया। हमें ये निकालना है कि अगर नब्बे बराबर इतना तो विक्रय मूल्य यहाँ पर कितना आएगा। तो पहले तो आप एक बराबर कितना निकाल लीजिए। देखिए चौदह दशमलव चार बटे नब्बे करोगे, ये किसका हो गया, एक का मूल्य हो गया कि नहीं। अगर ये एक का मूल्य है तो हमें तो एक सौ पच्चीस का मूल्य निकालना है, तो एक सौ पच्चीस से गुना कर देते हैं। पांच से काटोगे यहाँ पे पच्चीस आ जाएगा और नौ और नब्बे जो है पांच से काटोगे अट्ठारह बन जाएगा। अट्ठारह गुने आठ होता है एक सौ चवालीस, लेकिन यहाँ दशमलव में है तो शून्य दशमलव आठ हो गया। आठ दशमलव बीस दो सौ होता है, दो सौ में एक दशमलव लग गया यानी कि बीस आ गया रुपया, मतलब बीस रुपया, यानी बी जो है इसका सही उत्तर हो गया। चार का जो है चौथे क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर दिया है, इसका उत्तर जो है बी है। ठीक है, आशा करता हूं कि ये क्या किया हमने यहाँ पर आपको समझ में आया होगा। सौ रुपए हमने माल दिया था क्रय मूल्य, उसको बढ़ाया घटाया और जो दिया हुआ था विक्रय मूल्य उसके बराबर किया। जो हमें चाहिए वो हम निकाल रहे हैं। पच्चीस प्रतिशत लाभ पर विक्रय मूल्य जो है वो चाहिए था, जो कि एक सौ पच्चीस है, और एक सौ पच्चीस का मान हमने माना है और क्वेश्चन के हिसाब से जो आया वो आया बीस रुपया। ठीक, तो देखिए यहाँ पर अगला सवाल आ चुका है। अक्षय अपनी आय का अठहत्तर दशमलव एक, एक, एक तिहाई जो होता है अठहत्तर दशमलव एक बटे तीन प्रतिशत खर्च करते, करते हैं और प्रतीक जो है अपने आय का साठ प्रतिशत खर्च करते हैं। तो यहां से अक्षय और अक्षय का खर्च और प्रतीक का बचत जो है वो बराबर दिया हुआ है, तो अक्षय का आय प्रतीक के प्रतिशत, प्रतीक के आय से कितने प्रतिशत कम है ये निकालना है। तो देखिए सबसे पहले तो दो तीन बातें हमें छोटी-छोटी पता होनी चाहिए। अगर ये तिरासी, अ, वन बाय थ्री दिया हुआ है, इस तिरासी वन बाय थ्री का मतलब क्या है? तिरासी वन बाय थ्री का मतलब क्या है? क्या हम इसे सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत माइनस सोलह दो बटे तीन प्रतिशत लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं जी, सौ में से इतना माइनस करने पर यही तो आ रहा है। अब यहां से सौ प्रतिशत का फ्रैक्शनल वैल्यू एक होता है और सोलह दो बटे तीन प्रतिशत का फ्रैक्शनल वैल्यू हम देख चुके हैं, ये होता है एक बटा छह। कहने का मतलब अगर इसको माइनस करोगे तो छह में से एक जाएगा, पांच बटेगा तो पांच बटे छह आ रहा है। तो अगर हम तिरासी वन बाय थ्री प्रतिशत की बात कर रहे हैं, इसका मतलब होता है पांच बटे छह। दूसरी बात, यहाँ पे साठ प्रतिशत दिया हुआ है। साठ प्रतिशत का मतलब क्या होता है? साठ प्रतिशत का मतलब होता है साठ बटे सौ, मतलब हम इसको लिख सकते हैं तीन बटे पांच। या आप ऐसे भी मान सकते हैं कि बीस प्रतिशत का मतलब एक बटा पांच होता है और साठ प्रतिशत बीस प्रतिशत का तीन गुना होता है, तो एक बटे पांच का तीन गुना कर लेते हैं। इस तरह से भी आप निकाल सकते हो। ठीक है, अब छोटी-छोटी सी बातें हमें पता होनी चाहिए, जैसे कि देखिए आय बराबर होता है खर्च प्लस बचत। तो अक्षय की अगर हम बात कर रहे हैं और प्रतीक की बात कर रहे हैं तो अक्षय जो है अपने आय का पांच बटे छह गुना जो है वो खर्च करता है। तो अगर अक्षय की आय जो है ये छह है तो पांच खर्च करेगा और एक बच जाएगा। वैसे ही अगर प्रतीक की बात करते हैं तो वो अपने आय का तीन बटे पांच खर्च करता है, मतलब कि अगर ये पांच है तो उसने वहां से तीन को खर्च किया और उसका बचत जो है वो दो हो गया। लेकिन यहां पर दिया हुआ है सवाल में कि अक्षय का जो खर्च है और प्रतीक की बचत है दोनों बराबर है, तो यहां पर हम देख रहे हैं पांच, यहां पर हम देख रहे हैं दो, ये तो संभव नहीं होना चाहिए। दोनों को बराबर करने के लिए पांच और दो का लघुत्तम समापवर्त्य होता है दस, तो क्या हम दोनों को दस बना सकते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल बना सकते हैं जी। आप दूसरे वाले में पांच गुना कर दीजिए तीनों में, और पहले वाले में हम तीनों में क्या गुना कर देंगे, दो गुना कर देंगे। तो देखिए हमको क्या मिल गया यहाँ पर, अक्षय है और प्रतीक है, दो गुना करोगे यहाँ बारह, बारह में से उसने दस खर्च किया यानी अठहत्तर, एक तिहाई प्रतिशत खर्च कर दिया और यहाँ पर दो उसका बचत हो गया। पांच गुना करोगे तो पच्चीस में से प्रतीक ने पंद्रह खर्च कर दिया, मतलब साठ प्रतिशत खर्च भी कर दिया और यहाँ पे बचत दस हो गया। अब ये बिल्कुल मामला यहाँ पे सेट हो गया कि हमारा जो खर्च है इसका खर्च और इसका जो बचत है दोनों बराबर हो गए। अब हमें ये निकालना था कि अक्षय की आय प्रतीक के आय से कितना प्रतिशत कम है। देखिए हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है अक्षय की आय प्रतीक की आय से कितना प्रतिशत कम है। तो देखिए इसके लिए हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए। ये होती है प्रतिशत कमी, प्रतिशत कमी होती है प्रारंभिक माइनस अंतिम मूल्य बटे प्रारंभिक गुणे सौ। ये हमारा प्रतिशत घटने का फॉर्मूला है। तो इसको लगाते हुए हम प्रतिशत कमी निकालने की कोशिश करेंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर 25 में प्रारंभिक मूल्य हो गया और अंतिम मूल्य ये, मतलब आप देख पा रहे हैं 13 की कमी हो रही है। प्रारंभिक माइनस अंतिम जो है 25 माइनस पंद्रह, पच्चीस माइनस बारह, और कमी किसमें से हुई थी, प्रारंभिक मूल्य से हुई थी ना, तो प्रारंभिक मूल्य को बटे में डाल देंगे तो गुना सौ कर देंगे यहाँ पर, ये कटेगा चार बार और ये होता है चार गुणे तेरह मतलब बावन प्रतिशत, फिफ्टी टू परसेंट, ठीक। तो बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही उत्तर है। आशा करता हूं कि ये फॉर्मूला आपको समझ में आ गया होगा। प्रतिशत वृद्धि अगर निकालनी है तो वो होती है अंतिम मूल्य माइनस प्रारंभिक मूल्य बटे प्रारंभिक मूल्य। तो ये सवाल भी हमारा हल हो चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो अगला सवाल हमारे स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। दस प्रतिशत ब्याज की दर से दो वर्ष में किसी धनराशि पर साधारण ब्याज जो है वो इक्यासी सौ रुपए है, तो धनराशि पर समान दर से उस समान दर से अवधि उत, उतने ही अवधि पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। तो देखिए बात समझिए, यहाँ पर हमें दिया हुआ है साधारण ब्याज जो मिला दस प्रतिशत दो वर्ष में वो मिला इक्यासी सौ, ठीक है। हमको पूछ रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज इतने में कितना मिलेगा। तो देखिए सबसे पहली बात तो चक्रवृद्धि ब्याज जो होता है इसको सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके होते हैं।
एक तरीका होता है सक्सेसिव परसेंट चेंज। तो देखिए सक्सेसिव परसेंट चेंज से हम कैसे हल करेंगे वो मैं अभी बताने वाला हूं। यदि x प्रतिशत और y प्रतिशत के लगातार दो प्रतिशत परिवर्तन के बराबर कुल प्रतिशत परिवर्तन जो होता है वो होता है x plus y plus x y by hundred. तो सबसे पहली बात तो यहां पर जब साधारण ब्याज से बात कर रहे हैं तो हर साल जो ब्याज लगती है वो लगती है आपके मूलधन पर है। तो यहां पर मूलधन पे 10% पहले वर्ष लगेगी, मूलधन के 10% दूसरे वर्ष लगेगी। मतलब जो साधारण ब्याज हमें देना है यानी ऐसा ही जो साधारण ब्याज देना पड़ेगा वो 20% देना पड़ेगा, पहले साल का 10, दूसरे साल का 10, और ये 20% बराबर सवाल में कितना दिया हुआ है आप कहोगे 8100 रुपीज दिया हुआ है। लेकिन अब जब बात कर रहे हैं हम चक्रवृद्धि ब्याज की, तो चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब होता है ब्याज पर ब्याज देना और मूलधन पर भी ब्याज देना। तो जो आपका ब्याज जुड़ गया उस पर भी आप ब्याज देते हो, इसीलिए यहां पर जो कुल हमारा प्रतिशत परिवर्तन होती है वो होती है x plus y plus x y by hundred. तो अगर मान लेते हैं ब्याज की दर 10% है तो यहां भी 10, यहां भी 10, तो 10 प्लस 10 प्लस 10 गुणे 10 मतलब 100 बटे 100, तो ये हो गया एक, मतलब टोटल आ गया 21%। तो चक्रवृद्धि ब्याज में आप 20% तो दोगे ही दोगे, लेकिन 1% एक्स्ट्रा और देना पड़ेगा क्योंकि ये चक्रवृद्धि ब्याज है, ब्याज पर भी ब्याज लगता है। तो 8100 बटे 20%, ये तो साधारण ब्याज के बराबर था, तो 20 से हमने बांट दिया, ये हो गया 1% का मान। हमें निकालना क्या 21% का मान। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, गुणे से कर देंगे 21, 21, तो 0 से कट गया, ये कटेगा 405 बार, और 405 गुणे 21 करोगे तो पहले तो आ जाएगा 105 और ये 84 प्लस 1 आ जाएगा 85, ठीक है। तो ये जो बी उत्तर है ये इसका सही ऑप्शन है, ठीक है। छठे ऑप्शन, छठे सवाल का बी उत्तर सही है। आशा करता हूं कि ये सवाल भी आपको अच्छे तरह से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, सक्सेसिव परसेंट चेंज से और भी देखते हैं सवाल एक। अगला सवाल यहाँ पे आ चुका है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। बीस हजार रुपए की धनराशि पर किसी दर से 3 वर्ष में साधारण ब्याज जो है वो 7200 रुपया है, तो धनराशि पर समान दर से, दर से होगा और समान अवधि के लिए, ठीक है, दर से और समान अवधि के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा ये हमें निकालना है। अब देखिए इस सवाल को करने के फिर से बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हम यहाँ पर सक्सेसिव परसेंट यानी कि क्रमागत जब हम प्रतिशत से बढ़ाते हैं उससे हम इसको सॉल्व करेंगे और वो काफी अच्छा तरीका है। देखिए यहाँ पर बीस हजार रुपए पर आपने 3 वर्ष में इतना लाभ ब्याज अर्जित किया, मतलब कि 3 वर्ष में हमने कितना ब्याज दिया, आप कहोगे 7200 रुपया दिया जी। अब यदि मैं पूछूं कि आप एक वर्ष में कितना ब्याज दोगे तो आप कहोगे इसको काट लेते हैं 3 से, 3 से काटने पर आ जाएगा आपका 2400 रुपया, इतना ब्याज आप देने वाले हो। तो देखिए हमारे जो ब्याज की दर होती है ये असल में होती क्या है, ये होती है एक साल का, एक साल का साधारण ब्याज ठीक है, साधारण ब्याज। और बटे में आपको क्या करना है, मूलधन, मूलधन, ठीक है, और गुणे में आपको 100 करना है। यही तो हमारा ब्याज की दर होती है ना। आप चाहे एस आई बराबर पी आर टी बाई हंड्रेड लगाइए या आप इस तरीके से भी ब्याज निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारा यहाँ पर पेन भी चलाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि ब्याज की दर कितनी है, तो आप कहोगे आप एक साल में 2400 रुपये आप कमा रहे हो, किसमें, बीस हजार रुपए में, गुणे में आप कर दीजिए इसको 100, तो यहाँ पर एक दो तीन चार जीरो, एक दो तीन चार कट गए, चौबीस बटे दो यानी कि बारह प्रतिशत जो है ये ब्याज की दर है। बारह प्रतिशत क्या है, ब्याज की दर है। तो यहां से हमारा काम बहुत आसान हो गया कि आप ये जानते हैं सक्सेसिव परसेंट चेंज, यानी कि लगातार अगर आप एक्स प्रतिशत, वाई प्रतिशत और जेड प्रतिशत के लगातार तीन प्रतिशत का परिवर्तन के बराबर एक प्रतिशत जो होता है, कुल परिवर्तन जो होता है वह x plus Y plus Z, X Y plus Y Z plus Z X बटे सौ प्लस एक्स वाई जेड बटे एक दस हजार होता है। तो देखिए भाई, हम बारह प्रतिशत से पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल बढ़ाएंगे तो बारह प्लस बारह प्लस बारह कितना हो गया, आप कहोगे छत्तीस हो गया जी। प्लस यहाँ बारह गुणे बारह होता है एक सौ चवालीस, तो वह एक सौ चवालीस प्लस एक सौ चवालीस प्लस एक सौ चवालीस करोगे यानी एक सौ चवालीस गुणे तीन हो गया, मतलब चार सौ बत्तीस हो गया, बटे में सौ आएगा। प्लस यहाँ पे एक सौ बारह को तीन बार गुना करोगे तो ये होता है एक हजार सात सौ अट्ठाईस बटे दस हजार, ठीक है। तो अब इसको जोड़ लीजिए, यहां से आ गया छत्तीस, थर्टी सिक्स, और यहां से इसका हो जाएगा दशमलव चार दशमलव तीन दो, और ये चार है तो यहाँ पर भी zero point one seven two eight आ जाएगा जी। तो इसको जब जोड़ेंगे यहाँ पे अट्ठाईस आ गया, यहाँ पे नौ आ गया, यहाँ पे चार आ गया, यहाँ क्या जीरो और चालीस। कहने का मतलब जो चक्रवृद्धि ब्याज हमें देना है, सीआई हमें देना है, वो देना है चालीस दशमलव चार नौ दो आठ प्रतिशत। और ये किसका प्रतिशत है, आप कहोगे मूलधन का प्रतिशत है। तो अगर मूलधन का प्रतिशत है कितना, बीस हजार रुपए, तो बीस हजार रुपए का इतना हमें निकालना है और यही हमारा हो जाएगा ब्याज। तो अगर इसमें प्रतिशत हटा दिया जाए, दो जीरो हट जाएंगे, दो गुना करिएगा तो आ जाएगा छप्पन, फिफ्टी सिक्स, अट्ठानवे और यहाँ पे अस्सी। यहां से आप देख पा रहे हैं दो चार संख्या डेसिमल के अंदर थी, एक दो तीन चार, लेकिन दो शून्य भी तो बचा है तो दो शून्य उधर शिफ्ट हो जाएगा, मतलब अस्सी दशम अस्सी ए आठ हजार अट्ठानवे दशमलव पांच छह, मतलब ये जो है इसका सही उत्तर है, ठीक है। तो आशा करता हूं कि ये सक्सेसिव मेथड से हमें कैसे चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है आप समझ चुके होंगे। तो अगर दो साल आ गया तो वो वाले फॉर्मूला लगाइए जो पिछले पिछले सवाल में हमने देखा था, और अगर तीन तीन आ गए तो यहाँ पर आप इस फॉर्मूले से आप फटाफट प्रतिशत निकाल के उतना प्रतिशत आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, सवाल देखिए आठवां वाला यहाँ आ चुका है। किस चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक ही बार आएगा, दस दस से बारह सौ रुपए की राशि पर दो वर्षों में एक हजार तीन सौ अड़तालीस दशमलव तीन दो रुपया हो जाएगा, ब्याज ये हो जाएगा, ठीक है। यानी ब्याज नहीं, ये इतना आपका राशि बन जाएगी, क्योंकि देखिए राशि हो जाएगी बोल रहा है, मतलब ये क्या है आपका मिश्र धन है। तो देखिए बचपन से हम ये फॉर्मूला पढ़ते आ रहे हैं कि अमाउंट बराबर यानी कि मिश्र धन बराबर होता है प्रिंसिपल गुणे एक प्लस आर बटे सौ होल की पावर एन। देखिए ये फॉर्मूला तो हम बचपने से पढ़ते आ रहे हैं कि मिश्रण धन बराबर होता है मूलधन गुणे एक प्लस आर बटे सौ के घात में एन, जिसमें एन आपका समय होता है, यानी कितने टर्म में आपका कैलकुलेशन हो रहा है। अगर हम इस प्रिंसिपल को निकाल के इधर ले आए तो ये बटे में आ जाएगा। तो वही चीज हमने यहाँ लिखा हुआ है कि मिश्रण धन बराबर मूलधन बराबर होता है सौ प्लस ये सौ इधर आएगा, एलसीएम बन जाएगा सौ प्लस आर होल के घात में एन। तो देखिए कहीं ना कहीं हमारा जो है ये आसान बन गया। अब बारह सौ हमारा क्या है, मूलधन है, और ये हमारा मिश्रधन है one three four eight point three two. अब देखिए हम क्या करेंगे, इसको अनुपात बना देते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये अनुपात जैसा ही तो दिख रहा है, ये क्या है आपका अनुपात ही तो है। इसे हम अनुपात में लाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए बारह से इसको भाग देंगे तो यहाँ सौ आ जाएगा, और बटे में देखिए ये एक बार जाएगा बारह से, फिर चौदह आ गया, फिर से एक बार अट्ठाईस आएगा तो दो बार जाएगा, अट्ठाईस का चार आगे गया तो तीन बार जाएगा, फिर सात आगे गया बहत्तर आ गया तो बन गया छह। अब कहीं ना कहीं ये जो है सौ से गुणा कर देते हैं दोनों तरफ तो दशमलव गया एक सौ बारह और यहाँ छत्तीस आ जाएगा। अब आप आसानी से ये बता पाएंगे कि ये सौ का वर्ग है और ये एक सौ छह का वर्ग है, और कहने का मतलब ये हो गया कि हमारा जो अमाउंट बटे प्रिंसिपल जो है ये एक सौ छह बटे सौ के होल दुगना हो गया। तो अगर मैं एक साल की बात करूं तो आप जानते हैं कि ये दुगने की जगह एक होना चाहिए था, मतलब ये पावर जो है सौ से बढ़कर एक सौ छह हो गया। तो एक साल में कितना बढ़ा, छह प्रतिशत, और यही हमारा जो है ब्याज की दर है कि एक साल में छह प्रतिशत बढ़ रहा है, और वही हमारी जो ब्याज की दर है वहां से हम इसको निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए इस सवाल को देखते हैं। नौवें नंबर का सवाल है, पुस्तकों के मुद्रित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट देने के बाद एक दुकानदार को लाभ का बारह प्रतिशत मिलता है, उसकी वास्तविक खरीदी की कीमत और मुद्रित कीमत का अनुपात बताइए। देखिए मुद्रित कीमत का मतलब होता है जो प्रिंट होके रखा हुआ है। प्रिंट होने का मतलब क्या हो गया, एक तरह से ये आपका आ, अंकित मूल्य का ही तो काम करेगा। अगर ये अंकित मूल्य का काम कर रहा है तो हमें एक फॉर्मूला पता होना चाहिए कि अंकित मूल्य बटे क्रय मूल्य बराबर सौ प्लस लाभ प्रतिशत बटे और बटे में आ जाएगा सौ माइनस लाभ प्रतिशत। तो देखिए यहाँ पर छूट की प्रतिशत, तो हमें क्या मिल रहा था, बारह प्रतिशत का लाभ मिल रहा था, तो ये बारह प्रतिशत हो गया, और छूट जो हम दे रहे थे वो था दस प्रतिशत, मतलब यहाँ पे दस आ जाएगा। तो सौ में बारह जोड़ोगे एक सौ बारह आ जाएगा, और सौ में दस कम करोगे तो नब्बे आ जाएगा। तो यह आपका अंकित मूल्य हो गया, अंकित मूल्य।
और ये आपका क्रय मूल्य हो गया, मतलब वास्तविक मूल्य यही हो गया, ठीक है। तो अगर हम इसका अनुपात निकालते हैं तो आप जानते हैं दो से काटने पर ऊपर छप्पन और नीचे पैंतालीस आएगा, मतलब आपका जो क्रय मूल्य है यानी वास्तविक मूल्य पैंतालीस है और जो आपका अंकित मूल्य यानी मुद्रित मूल्य है वो 56 है। तो ये जो ऑप्शन है ए ऑप्शन, ये बिल्कुल सही जवाब है। आशा करता हूं आपका ये उत्तर आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए अगला सवाल आ चुका है, इसको हल करने की कोशिश करते हैं। बारह हजार रुपए की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज की किसी दर से पांच साल में दुगना हो जाता है, ठीक है। अगर बीस साल बाद के लिए अगर हम उतने ही ब्याज की दर को चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा करेंगे तो यह राशि कितना बन जाएगा। देखिए फिर से अमाउंट वाला जो फॉर्मूला हमने देखा था थोड़ी देर पहले, कहीं ना कहीं ऐसा ही होता है। तो देखिए हमें एक पता, बात पता है कि अमाउंट जो होता है वन प्लस आर बटे सौ यानी मिश्र धन बराबर होल के घात एन गुणे में पी हो गया। अब सवाल में दिया हुआ है कि अमाउंट जो है अपना दुगना हो जाता है कितने समय में, तो ये कहो, आप कहोगे पांच वर्षों में हो जाता है भाई, पांच वर्षों में पांच साल लगते हैं इसको। तो अब ये पूछा जा रहा है कि अगर हम यहाँ पे पांच के जगह बीस साल कर दें, बीस साल कर दें तो हमारी जो मिश्र धन है वो कितना बन जाएगा, ये बताइए। तो देखिए अगर हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करें तो हम पांच में कितना कर रहे हैं, चार गुना कर रहे हैं। आपको एक बात भली भांति पता होगी कि ए के घात एम के घात एन जो होता है ये होता है ए के घात एम इंटू एन होता है। आपको ये बात पता होगी कि एम गुणे एन अगर करते हो तो कहने का मतलब ये है कि आप घात में एन कर दे रहे हो इसके। तो अगर हम यहाँ पर चार गुना कर रहे हैं तो आप देखिए मूलधन में तो कहीं भी ये चार गुना नहीं गया, समय गया तो कहाँ गया, समय गया इस फैक्टर के पावर में यानी इसके घात में चला गया, मतलब ये दो के घात में चार हो जाएगा भाई। क्योंकि अगर आप पावर में कुछ भी गुणा करते हो तो इसका मतलब उसके घात में वो वैल्यू चढ़ जाती है। मतलब यहां पर जो आपका मिश्र धन बीस साल के बाद होगा वो हो जाएगा सोलह गुणे आपका जो मूलधन था वो था बारह हजार, तो बारह हजार से इसको गुणा कर देते हैं और सोलह गुणे बारह होता है एक सौ बानवे और आगे तीन जीरो और लग जाएंगे, मतलब उत्तर हो गया आपका बी ऑप्शन। ठीक है, आशा करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस तरह के सवाल हम देखेंगे, साधारण ब्याज में भी देखेंगे और चक्रवृद्धि ब्याज में और भी सवाल देखेंगे इस तरह से, जो कि आपके एग्जाम में आने के बहुत ज्यादा चांस रखते हैं। तो दस सवाल हो चुके हैं, आइए अगला सवाल देखते हैं। चीनी की कीमत को बीस प्रतिशत तक कम करने के बाद किसी को छह सौ रुपए की राशि पर पांच किलो अतिरिक्त चीनी मिलता है, तदनुसार घटने के पहले प्रति किलो चीनी की कीमत क्या थी? आइए इसको सॉल्व करते हैं। हमें एक बात पता है, खर्च बराबर होती है कीमत गुणे खपत। इस सवाल को करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन सबसे बढ़िया तरीका है रेशियो अप्रोच से करिए कि छह सौ रुपए आपकी खर्च हो रही थी, पहले भी छह सौ रुपए खर्च हो रही थी, यानी पहले भी आप लिखोगे तो छह सौ रुपए खर्च हो रही थी, बाद में भी आपका जो रुपए में खर्च हो रही है वो छह सौ रुपए का ही खर्च हो रहा है। कीमत जो है वो कीमत क्या हुआ, देखिए कीमत हमने क्या किया, बीस प्रतिशत तक कम कर दी हमने। अब देखिए बीस प्रतिशत का मान हम पहले ही जानते हैं, बीस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा पांच, बात समझ में आई?
माने पांच पहले था तो अब एक कम होके चार हो गया। तो यहां पे क्या होगा, देखिए यहां पर अगर छह सौ और छह सौ को काटोगे तो एक ही बचेगा, मतलब यहां पर उल्टा होना चाहिए पांच बटे चार। बात समझ में आई कि नहीं? यहां एक है और यहां चार बटे पांच है, तो खपत का वैल्यू कैसे निकालोगे? अगर x मान लेंगे तो ये इधर आ जाएगा ना, पांच बटे चार हो जाएगा। वही हमने यहाँ पर डायरेक्ट लिखा हुआ है पांच बटे चार। तो अगर यहाँ पर पांच बटे चार है, इसका मतलब ये है कि पहले खपत चार की होती थी, अब कीमत क्योंकि कम हो गई और खर्च उतने का उतना ही है, तो जाहिर सी बात है खपत ज्यादा हो जाएगी। तो अब देखिए यहां से हमको दिया हुआ है कि राशि के पर पांच किलो की अतिरिक्त चीनी मिलती है, मतलब छह सौ रुपए में आपको पांच किलो की अतिरिक्त चीनी मिलती है। हमारे हिसाब से हमने जो माना है उसमें हमें एक अधिक मिल रहा है और एक, एक अधिक बराबर पांच केजी दिया हुआ है, तो अगर एक बराबर पांच केजी तो चार बराबर बीस केजी, एक बराबर पांच केजी तो पांच बराबर पच्चीस केजी। बात समझ में आ गई होगी यहां तक आप लोग को, क्योंकि अगर एक बराबर पांच केजी तो ये चार बराबर बीस केजी होना चाहिए और पांच बराबर पच्चीस केजी। अब ये है क्या, ये सारे वैल्यूज का मतलब क्या है? हमने यहां पर माना था कि ये पांच का मतलब जब आपका पहले की जो कीमत थी और ये जो कीमत है ये आपकी घटने के बाद की कीमत हो गई। तो पहले जो है घटने के पहले की कीमत, तद अनुसार घटने के पहले की कीमत हमें निकालनी है। तो घटने के पहले आप बीस केजी खरीद पा रहे थे इतने में, तो बीस केजी अगर आप खरीद पा रहे हो और आपको रुपए लग रहे हैं छह सौ रुपया, तो आप बताइए एक केजी की कीमत कितनी हो गई? इसको काट देते हैं भाई, तीन तीस रुपया आ जाएगा। तीस रुपए की जो कीमत है ये हमारी हो जाएगी एक केजी की कीमत, और ये जो सी उत्तर है ये सही जवाब है। ठीक है, अगर आपसे ये पूछ लेता कि घटने के बाद की कीमत निकालिए, तो घटने के बाद आप 25 केजी खरीद पा रहे थे भाई, तो 25 केजी बराबर 600 रुपया, तो एक केजी बराबर आप निकाल सकते हैं जितना भी आ जाएगा चौबीस रुपया आ जाएगा। ठीक, अगला सवाल देखिए, यहाँ साधारण ब्याज पर हमने लिया हुआ है। साधारण ब्याज के एक निश्चित दर पर सात दस सालों में राशि सात गुना बन जाती है, फिर ज्ञात कीजिए कि राशि अपना सैंतीस गुना कितने हुए हो जाएगी। देखिए इस तरह के सवाल बहुत आने के चांस है आपके एग्जाम में। ठीक है, ये साधारण ब्याज पे हमने लिया हुआ है और ये साधारण ब्याज का हम अभी सूत्र देखने वाले हैं कि कैसे हमें सॉल्व करना है। ठीक, मूलधन बराबर हो प्लस ब्याज करोगे तो मिश्रधन होता है। ये तो आपको जान, जानते ही होंगे कि अगर हम कभी भी किसी मूलधन को जमा करते हैं बैंक, बैंक पे या लेते हैं, उधार लेते हैं, तो उसमें आप ब्याज जोड़ते हो, आखिरी में जो आता है वो मिश्रधन आता है। लेकिन यहां पर बोला गया है कि अगर हमारा जो मूलधन है वो सात गुना बन गया, इसका मतलब है कि मूलधन पहले एक था तो अब कितना बन गया, सात। मतलब आपने ब्याज कितना दिया होगा भाई, आप कहोगे छह ब्याज दिया होगा। बाद में पूछ रहा है अच्छा ये कितने समय में हुआ, ये दस वर्षों में हुआ, दस वर्षों में हुआ, ये दस वर्ष लग गए। अब अगर हमको पूछा जा रहा है कि कितने वर्ष में सैंतीस गुना होगा, मतलब एक से बढ़कर यहाँ पर कितना हो गया, सैंतीस हो गया। तो आपने ब्याज कितना दिया भाई, छत्तीस का ब्याज दिया होगा। अब ये कितने वर्ष में होगा, टी हमें निकालने को कह रहा है। अब ये सवाल जो है, ये सवाल है साधारण ब्याज के ऊपर। तो हमें ये पता है कि ये जो ब्याज हम दे रहे हैं ना, चक्रवृद्धि ब्याज नहीं दे रहे, हम क्या दे रहे हैं, साधारण ब्याज। और साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे ब्याज की दर गुणे समय बटे सौ। तो अब देखिए पहले वाले केस में हमने छह का ब्याज दिया और हमारा जो मूलधन है वो एक है, ब्याज की दर आर बटे सौ, आर हमें नहीं पता। अब देखिए वहां पर कुछ दिया नहीं है, मतलब पहले वाले केस में दूसरे वाले केस में हमारा ब्याज की दर को सेम मान लेते हैं। यहाँ पे दस साल लग गए, दूसरे वाले में आप छत्तीस का ब्याज दे रहे हैं, एक का मूलधन हो गया गुणे आर बटे सौ, और यहाँ पर गुणे में टी है जो हमें निकालना है। अब हम क्या करेंगे, इसको विभाजित कर देते हैं। विभाजित करेंगे तो यहाँ छह बटे छत्तीस आ जाएगा, और देखिए ये आर बटे सौ आर बटे सौ कट जाएगा, दस बटे टी आ जाएगा। छह से कटेगा ये छह बार, छत्तीस बार, और छत्तीस कटेगा छह से छह बार, यानी टाइम आ गया आपका साठ साल, सिक्सटी ईयर्स, ठीक है, साठ साल। आशा करता हूं कि ये सवाल आपको भली भांति समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखिए ये सवाल को करने का एक और तरीका है, ठीक है, लेकिन आप थोड़ा सा चौकन्ना रहिएगा क्योंकि ये जो सवाल है सेम आपका चक्रवृद्धि ब्याज पर आता है। तो देखिए फॉर्मूला आप लिखिए और ऊपर बड़े बड़े अक्षरों में लिखना कि साधारण ब्याज के लिए, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज में अगर आप ये फॉर्मूला लगाओगे गलत हो जाएगा भाई, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज के ऊपर मैं आपको सवाल कराऊंगा और वहां भी हम जाके समझेंगे, लेकिन अभी के लिए आप इसको साधारण ब्याज के लिए फॉर्मूला समझ के रखिए कि अगर ये एन वन है, एन वन बराबर सात गुने था, एन टू बराबर सैंतीस गुने है, टी वन जो है ये टाइम लग रहा था हमारा दस वर्ष, टी टू कितना है बताइए, तो सात माइनस एक करोगे छह आएगा, और यहाँ पे सैंतीस माइनस एक करोगे छत्तीस आएगा, और ये हो जाएगा दस बटे टी, छह से कटेगा ये, छत्तीस कटेगा छह बार, टाइम आ जाएगा साठ वर्ष, ठीक है। तो देखिए इस फॉर्मूले को आप लगा सकते हो, और ये फॉर्मूला आया कैसे है, वो ऐसे आया है, इस तरीके से आया, ठीक है। आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखिए आ चुका है। सोहन ने आपका जो खर्च किया था, उसने एक टीवी सेट खरीदा था बारह हजार पांच सौ रुपए में, परिवहन में उसने तीन सौ रुपए खर्च किए और टीवी लगाने पर उसने आठ सौ रुपए खर्च किए। पंद्रह प्रतिशत के समग्र लाभ कमाने के लिए उसे किस कीमत पर बेचना चाहिए? तो सबसे पहले तो क्रय मूल्य निकाल लीजिए, लाभ प्रतिशत है, क्रय मूल्य को उतने प्रतिशत से बढ़ाओगे तो आपका विक्रय मूल्य आ जाएगा। तो देखिए क्रय मूल्य की बात करते हैं। क्रय मूल्य में पहले तो उसने बारह हजार पांच सौ रुपए में टीवी खरीदी, तीन सौ रुपए उसके परिवहन यानी कि यातायात में गया, ठीक है, परिवहन में गया, और आठ सौ रुपए उसने किसमें इंस्टॉल करने के लिए यानी कि उसको लगाने में खर्च कर दिया। अगर इसको जोड़ोगे तो जीरो जीरो यहाँ पर आ गया आपका, आठ और आठ सोलह, फिर आ गया तेरह, मतलब उसने तेरह हजार छह सौ रुपए जो है पूरा पूरा जो खर्च हुआ उसका रुपए में, ये हमें पता चल गया। अब देखिए हमें निकालना था उसका विक्रय मूल्य। आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए कि विक्रय मूल्य बराबर होता है क्रय मूल्य गुणे सौ माइनस हानि का प्रतिशत बटे सौ। लेकिन यहाँ हानि थोड़ी हो रही है, पंद्रह प्रतिशत का उसे लाभ कमाना है, तो पहला वाला फॉर्मूला सही है। यहाँ पर माइनस हानि होता है, यहाँ पे प्लस लाभ होता है, मतलब जो विक्रय मूल्य होगा, विक्रय मूल्य बराबर होता है क्रय मूल्य तेरह हजार छह सौ रुपए, और गुणे में आपको कितना बढ़ाना है, आप कहोगे पंद्रह प्रतिशत बढ़ाना है भाई, तो सौ में पंद्रह जोड़ देंगे एक सौ पंद्रह बटे सौ, और अगर इसको हम काट देते हैं बीस, बीस आएगा पांच से, और इसको काटेंगे तो आएगा भाई तेईस, तो अगर हम इसको काट देते हैं जीरो जीरो, ये तेईस होगा, जीरो जीरो दो से काटोगे तो कितना आ जाएगा आपका जवाब होगा छह और छह सौ अस्सी। अब देखिए हमें जो गुणा करना है उसमें यह बन गया आपका छह सौ अस्सी, छह सौ अस्सी गुणे तेईस। तो अगर हम यहाँ पर जीरो लिख रहे हैं, अगला वाला जो तीन गुणे आप आठ करोगे तो चौबीस आएगा, मतलब आखिरी के जो दो अंक है चालीस है, और ऑप्शन में केवल एक ही ऑप्शन ऐसा है जो चालीस है, मतलब पूरा इसका जो हो जाएगा पंद्रह हजार छह सौ चालीस रुपए हो जाएगा। आशा करता हूं आपको ये समझ में जरूर आया होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, यहाँ पर आ चुका है अगला सवाल, सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। बिक्री कर सहित एक वस्तु का जो विक्रय मूल्य है वो है आपका छह सौ सोलह रुपए। अब बिक्री कर का जो दर था वो था दस प्रतिशत। यदि दुकानदार ने दस प्रतिशत की लाभ अर्जित की तो वस्तु का लागत मूल्य क्या है? देखिए सबसे पहली बात तो हमें एक छोटी सी फॉर्मूला जो पता है वो यही है कि विक्रय मूल्य जो होता है वो क्रय मूल्य में आप सौ में लाभ प्रतिशत बढ़ाओगे, बटे में सौ करोगे तो आ जाएगा आपका विक्रय मूल्य। तो देखिए अगर मेरा यहाँ पर वस्तु का क्रय मूल्य जो भी है वो हमें निकालना है, तो यहाँ पर हम क्रय मूल्य लिख लेते हैं जो हमें निकालना है, गुणे में लाभ प्रतिशत को आप बढ़ाइएगा तो यहाँ पर बारह प्रतिशत का लाभ हो रहा था, तो गुणे में आप करिएगा एक सौ बारह बटे सौ। लेकिन यहाँ पर जो आपको विक्रय मूल्य दिया हुआ है, ये विक्रय मूल्य आपको कौन सा दिया हुआ है, विक्रय कर के साथ मिलाया हुआ दिया हुआ है, और वो है छह सौ सोलह रुपया, छह सौ सोलह रुपया। और छह सौ सोलह रुपया कब आया? आपके क्रय मूल्य में, विक्रय मूल्य में आपने दस प्रतिशत के कर दर को बढ़ाकर वहां पे आपने यहां पर विक्रय मूल्य निकाला। मतलब देखिए इतना तो होगा ही होगा, इसमें दस प्रतिशत और बढ़ाने का मतलब है एक सौ दस बटे सौ कर देना। बात समझ में आई? दस प्रतिशत तो आपका कर का दर भी है ना, तो पहले तो इतना बढ़ाना पड़ेगा लाभ प्रतिशत, और दस प्रतिशत से और बढ़ाना पड़ेगा, तब जाके आपका जो विक्रय मूल्य आएगा वो कौन सा होगा, विक्रय कर के सहित का आपका ये होगा विक्रय मूल्य। ठीक है, अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, एक जीरो इससे कटेगा, ग्यारह इससे कटेगा छप्पन बार, और 56 का ये दुगना होता है, दो से ये दस को काटोगे पांच आएगा, तो पांच गुने सौ मतलब क्रय मूल्य कितना आ गया, क्रय मूल्य हो गया आपका पांच गुने सौ, और जो कि होता है पांच सौ रुपया। ए ऑप्शन जो है इसका सही जवाब है। ठीक है, आशा करता हूं कि ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए यहाँ पर आ चुका है और ये दिया हुआ है, जब एक वस्तु को एक सौ सोलह रुपए में बेचा जाता है तो इसका लाभ बानवे रुपए पर बेचे जाने वाले हानि का तीन गुना होता है, तो वस्तु का लागत मूल्य क्या है। एक छोटी सी बात तो हम जानते ही है कि क्रय मूल्य में जब लाभ जोड़ा जाता है तो विक्रय मूल्य आता है, और क्रय मूल्य में जब हानि को घटाया जाता है तभी भी विक्रय मूल्य ही आता है। तो हमें दो विक्रय मूल्य दिए गए हैं, एक विक्रय मूल्य में लाभ हो रहा है और जो लाभ हो रहा है वो दूसरे विक्रय मूल्य में हुआ हुए हानि का तीन गुना है, ये दिया हुआ है। तो मैं देखिए इस तरह से इसको लिख लेता हूं कि मेरा क्रय मूल्य इधर बीच में लिख लेते हैं ऐसा, और जब हम इसमें लाभ जोड़ेंगे तो यहां से विक्रय मूल्य निकल के आएगा, और जब हम इसमें हानि को घटा देंगे, माइनस हानि कर लेते हैं यहां से, तो भी एक विक्रय मूल्य निकल के आएगा। और हमें दिया हुआ है जब आप लाभ जोड़ रहे हैं तो विक्रय मूल्य आया एक सौ सोलह रुपये का, और जब लाभ घटा रहे हैं तो आपका विक्रय मूल्य निकल के आ गया बानवे रुपए का, नाइंटी टू रुपीज का। दूसरी बात, इसका जो लाभ होता है वो इतने पर बेचने वाले हानि का तीन गुना होता है। तो अगर यहाँ पर हानि x की हो रही है तो यहाँ थ्री एक्स का लाभ हो रहा होगा, तीन गुना लाभ हो रहा होगा। बात समझ में आई? अगर यहाँ पर हानि x की हो रही है तो यहाँ पर उसका तीन गुना यानी थ्री एक्स का आपको लाभ हो रहा होगा। तो आप समझिए कि ये जो क्रय मूल्य है, इस क्रय मूल्य में आपने थ्री एक्स बढ़ाया तब वहां पे पहुंचे, यहाँ विक्रय क्रय मूल्य में x को घटाया तब यहाँ पर पहुंचे, मतलब इन दोनों संख्याओं का बीच का अंतर हो जाएगा चार एक्स। बात समझ में आई? चार एक्स बराबर हो गया एक सौ सोलह माइनस बानवे, तो चार एक्स बराबर छह में से दो गया तो यहाँ पर बचा चार, और ग्यारह में से नौ गया तो बचा चार, दो, चार एक्स बराबर इतना तो एक्स बराबर छह रुपया। अब आपको जो पसंद आए, x बराबर छह रुपये हो गया और थ्री एक्स बराबर अट्ठारह, तो या तो आप एक सौ सोलह में अट्ठारह घटा के क्रय मूल्य निकालिए या बानवे में छह रुपया जोड़कर यहाँ पर अट्ठानवे रुपये निकालिए। बात एक ही है, हमें क्रय मूल्य चाहिए था, चाहे आप कैसे भी निकाल लीजिए। ठीक है, आशा करता हूं कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। सिंपल सा जो कॉन्सेप्ट हमने देखा उसके ऊपर ये बेस्ड था। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसको सॉल्व करेंगे। कमल ने के पास एक सौ साठ टॉफी है, उसने पांच प्रतिशत टॉफियां जो है रवि को दी, अनीता को उसने पंद्रह प्रतिशत टॉफी दी, एक चौथाई टॉफी उसने प्रकाश को दी। तो वितरित वितरण करने के बाद कमल के पास कितनी टॉफियां बची? देखिए आसान सा सवाल है, एक सौ साठ टॉफी है हमारे पास, 160 टॉफी हमारे पास। इसके बाद ये 5% दे रहा है एक फ्रेंड को, 15% अगले फ्रेंड को दे रहा है, एक चौथाई मतलब एक बटे चौथा किसी को दे रहा है, बाकी यहाँ पर बच रहा है। तो अगर हम देखें तो 5% टॉफी उसने रवि को निकाल के दिया था, तो अगर 10% होता तो आसानी से 16 लिख लेते। 10% मतलब 160 का 16 होता है, लेकिन यहाँ पे 5% है तो 16 का भी आधा हो जाएगा जो कि 8 हो जाएगा। अब 10% का मतलब 16 होता है और उसमें 5% भी जोड़ोगे, 8 जोड़ोगे तो 24 आ जाएगा। या पूरा निकालना है तो ऐसे निकालोगे एक सौ साठ इंटू पंद्रह बटे सौ, इसको निकालोगे तो आपका 24 ही आने वाला है, ठीक है। ऐसे निकालिए, चाहे आप ओरली निकालिए जैसे हम निकाल रहे हैं कि 10% मतलब साठ सोलह, उसमें 5% 8 जोड़, जोड़ दीजिए आ जाएगा। अब एक चौथाई मतलब एक सौ साठ का एक चौथाई होता है 40। अगर हम इसको जोड़ देते हैं तो देखिए हो गया 40 प्लस चौबीस हो गया चौसठ, चौसठ में 8 जोड़ेंगे तो 72 यहाँ पर आ गया। यहाँ पर उसने 72 वितरित कर दिए तो जो बचे होंगे 160 में से आप 72 घटा दीजिए तो बचेंगे कितने, 88, 88 बचेगा, ठीक है। सी ऑप्शन जो है इस सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा कि हमने यहाँ पर कैसे कैलकुलेट किया है, ठीक। चलिए एक आखिरी सवाल और लेंगे। यहाँ पर दिया हुआ ए और बी एक व्यापार में चार अनुपात पांच के अनुपात में निवेश करते हैं। 10 महीने के बाद बी निवेश से वाप, निवेश वापस लेने के बाद व्यापार छोड़ देता है। पहले साल के अंत में कारोबार में उनचास हजार का रुपए का मुनाफा किया, कमाया, तो इसमें से बी का हिस्सा क्या होगा? देखिए हमें तो एक बात पता है भाई कि लाभ होता है निवेश का समानुपाती, लाभ होता है समय का समानुपाती, मतलब लाभ होता है निवेश गुणे समय का समानुपाती। तो अगर हम यहां से ए और बी की बात करते हैं, ए और बी की बात करते हैं, ठीक है, तो इनका जो निवेश है, इनका जो निवेश है वो किस अनुपात में था? आपका जवाब होगा भाई चार अनुपात पांच के अनुपात में था। और जो समय के लिए ये लोग अनुपात कर रहे हैं वो समय का अनुपात की अगर हम बात करेंगे तो यहां से आप देख पा रहे हैं 10 महीने के बाद बी छोड़ देता है और पहले साल के अंत में जो है आपका लाभ कैलकुलेट हो रहा है। तो ए और बी स्टार्टिंग से थे, मतलब ए अगर 12 महीने के बाद आप कैलकुलेट कर रहे हो, मतलब ए तो पूरे के पूरे 12 महीने रहेगा, लेकिन बी जो है वो 10 महीने के लिए ही रहेगा, क्योंकि 10 महीने के बाद वो निवेश निकालकर व्यापार छोड़ देता है। मतलब बी का जो पैसा है वो 10 महीने के लिए उपयोग हो रहा है और ए का पैसा जो है 12 महीने के लिए उपयोग हो रहा है। अब अगर लाभ की बात करते हैं तो लाभ जाता है भाई निवेश गुणे समय में, तो इसको गुणा करना पड़ेगा, मतलब ये 48 हो गया और ये आपका 50 बन गया। 2 से काटने पर यह अनुपात बन जाएगा चौबीस अनुपात पच्चीस। तो 24 प्लस 25 होता कितना है? आपका जवाब होगा 49 होता है। और पूरा का पूरा जो लाभ है वो पूरा का पूरा लाभ दिया हुआ है उनचास हजार, मतलब एक यूनिट बराबर एक यूनिट बराबर एक हजार रुपये हो गया।
एक यूनिट बराबर एक हजार रुपए। अब यही तो निकालना था कि बी के हिस्से में कितना आने वाला है, तो बी के हिस्से में यहां से आप देख पा रहे हैं पच्चीस है, एक बराबर एक हजार तो पच्चीस बराबर पच्चीस हजार, यानी कि ए उत्तर हो जाएगा इस सवाल का। ठीक है, आशा करता हूं कि ये साझेदारी जो है ये भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ये सवाल जो हमने यहाँ पे लिया हुआ है। तो आशा करता हूं कि गणितीय योग्यता के इस भाग दो में प्रतिशत, लाभ और हानि, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज और साझेदारी के जो क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं ये निश्चित ही आपके प्रिपरेशन को एक नए स्तर पर ले जाएंगे और आपने कुछ नए चीज यहाँ पर सीखे भी होंगे। ना सिर्फ हमने यहाँ पे प्रैक्टिस किया है बल्कि सूत्र भी देखे, उसके कॉन्सेप्ट भी देखा। आशा करता हूं कि इन टॉपिक्स से आपके सवाल जो है एग्जाम में जरूर बनेंगे। इस वीडियो में अभी इतना ही, कल मिलेंगे पार्ट थ्री के साथ कुछ नए टॉपिक्स में। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।